Morning student ECL SEPHALI private ITI के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर आप लोगों का स्वागत है। मैं Mukesh Sahu ECL Sephali private ITI electronics mechanic instructor. आज हम लोग देखेंगे Stabilizer के बारे में। तो पिछली क्लास में हम लोग देख चुके थे कि Stabilizer क्या है, ये कैसे काम करता है। आज उससे आगे देखेंगे Stabilizer के टाइप्स, उसके essential parts. तो आइए हम लोग देखते हैं। तो हम लोग जानते हैं कि Stabilizer क्या होता है कि हम लोग के घरों में जो वोल्टेज आती है उसके जो वेरिएशन से हम लोग को डिफेक्ट होता है, उससे बचाने के लिए हम लोग Stabilizer का प्रयोग करते हैं। जो Stabilizer थे वो हम लोगों का चार प्रकार के थे। आइए उसको देखते हैं। Stabilizer हम लोगों के चार प्रकार के थे। पहला था मैनुअल वोल्टेज Stabilizer, दूसरा था ऑटोमेटिक वोल्टेज Stabilizer, तीसरा था कांस्टेंट वोल्टेज ट्रांसफार्मर और चौथा था सर्वो वोल्टेज Stabilizer. तो आइए देखते हैं सबसे पहले हम लोग मैनुअल वोल्टेज Stabilizer को। तो देखिए, जो मैनुअल मैनुअल वोल्टेज Stabilizer होता है, इसमें दो essential parts होते हैं। पहला होता है ऑटो ट्रांसफार्मर और दूसरा होता है रोटरी स्विच। जैसे कि हम लोग पिछले कक्षा में ही बताए थे कि ऑटो ट्रांसफार्मर क्या होता है कि इसमें सिंगल वाइंडिंग होती है, जो इसी में एक प्राइमरी साइड हो जाता है, सेकेंडरी साइड होता है। जो सिंपल ट्रांसफार्मर होता है उसमें दो वाइंडिंग होती है, एक प्राइमरी वाइंडिंग होती है, एक सेकेंडरी वाइंडिंग होती है। लेकिन ऑटो ट्रांसफार्मर एक ऐसा ट्रांसफार्मर है जिसमें सिंगल वाइंडिंग होती है और ये रोटरी स्विच है जिससे हम लोग मैनुअल वोल्टेज को घटा बढ़ा सकते हैं। ये होता है मैनुअल वोल्टेज Stabilizer. अब आगे देखते हैं हम लोग तो ऑटोमेटिक वोल्टेज इसमें, जैसे नाम से ही पता चल रहा है ऑटोमेटिक मतलब जो ऑटोमेटिक वोल्टेज को घटा बढ़ा सकता है। जैसे कि हम लोग घर में जितना वोल्टेज चाहिए उसमें हम लोग एक फिक्स वोल्टेज कर देते हैं और उसको ऑटोमेटिक चेंज हो जाता है, तो उसे बोलते हैं हम लोग ऑटोमेटिक वोल्टेज Stabilizer. देखिए तो ऑटोमेटिक वोल्टेज Stabilizer में जो essential parts होते हैं वो क्या होते हैं। तो देखिए सबसे पहले ऑटो ट्रांसफार्मर होता है, दूसरे होता है रिले स्विच होता है, फिर तीसरा होता है रिले ड्राइवर स्विच, चौथा होता है कंट्रोल सर्किट होता है, पांचवा होता है voltage low voltage power supply और छठा होता है एसेसरीज। तो ऑटो ट्रांसफार्मर के बारे में हम लोग जानते हैं, रिले स्विच और रिले ड्राइवर सर्किट। तो रिले स्विच यहाँ पे हम लोग क्या करते हैं, स्विचिंग के लिए यूज किया जाता है। जो ऑटोमेटिक वोल्टेज को एक फिक्स वोल्टेज देगा वो रिले की सहायता से। कंट्रोल सर्किट है, फिर लो वोल्टेज। तो आइए एक हम लोग सर्किट डायग्राम से देखते हैं इसका सर्किट। तो यहाँ पे देखिए एक बेसिक ऑटोमेटिक वोल्टेज Stabilizer का फिगर है। यहाँ पे इनपुट दे रहे हैं, यहाँ पे यहाँ पे देखिए रिले ड्राइवर्स है, रिले ड्राइव्स है, यहाँ पे ये ट्रांसफार्मर है ऑटो ट्रांसफार्मर, और ये वोल्टेज को ऑटोमेटिक घटाता बढ़ाता है। आगे देखते हैं हम लोग तीसरा टाइप्स इसका। तीसरा है कांस्टेंट वोल्टेज ट्रांसफार्मर। तो नाम से ही पता चला कांस्टेंट वोल्टेज ट्रांसफार्मर, तो सीवीटी इसको शॉर्ट फॉर्म में बोला जाता है सीवीटी। इसमें essential parts होते हैं आप लोगों के तीन चीज़, पहला होता है ट्रांसफार्मर, दूसरा होता है कैपेसिटर और तीसरा होता है इंडक्टर। तो यहाँ पे देखिए वैसा ट्रांसफार्मर जिसके इनपुट के सीरीज में इंडक्टर लगा हुआ रहे और पैरेलल में कैपेसिटर रहा, लगा रहे, तो उसको बोलते हैं हम लोग कांस्टेंट वोल्टेज ट्रांसफार्मर। ये हम लोग का एक ब्लॉक डायग्राम है कांस्टेंट वोल्टेज ट्रांसफार्मर। और चौथा देखते हैं सर्वो वोल्टेज Stabilizer.
तो देखिए सर्वो वोल्टेज Stabilizer, जो सर्वो वोल्टेज Stabilizer होता है उसका essential parts होता है auto transformer, buck boost transformer, motor for driver, फिर कंट्रोल सर्किट, कंट्रोल सर्किट होता है, फिर power supply for control circuit होगा, सेट पॉइंट होगा, एसेसरीज होगा। तो आइए इसका एक ब्लॉक डायग्राम देखते हैं हम लोग। तो देखिए जो ये है सर्वो वोल्टेज Stabilizer का यहाँ पे दिया हुआ है। तो देखिए सर्वो वोल्टेज Stabilizer में आप लोग से एक क्वेश्चन पूछता है, ये देखिए कि ऑटो ट्रांसफार्मर किस प्रकार का प्रयोग होता है। तो सर्वो वोल्टेज Stabilizer में टोरिडोइल ऑटो ट्रांसफार्मर का किया जाता है जो पावर हाई पावर के लिए यूज किया जाता है। और एक buck boost transformer, buck boost transformer क्या होता है, जिसको हम लोग step up step down transformer बोल सकते हैं। बक बूस्ट कम ज़्यादा करने वाला, तो स्टेप अप डाउन ट्रांसफार्मर कहा जाता है। तो आज की क्लास में हम लोग इतना ही देखेंगे नेक्स्ट क्लास में। Thank you so much.